हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya। दोस्तों, पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि नमिता जी के घर में मैं पहुंचा हुआ था और उनका जो फ्रूट गार्डन है वो हमने आपको दिखाया था। और इस बार जो है उनका देखते हैं किचन गार्डन जो बिल्कुल ही वेस्ट में उन्होंने किया हुआ है। इसमें जो है पॉट भी जो यूज़ किया वो वेस्ट मटेरियल है और जो इसके अंदर डाला गया है वो भी टोटली जो है किचन वेस्ट ही है और बिल्कुल फ्री में ये गार्डन उन्होंने तैयार किया है और हर जगह इसमें कुछ ना कुछ सब्जियां इनकी हो रही है। तो किस तरीके से वो इसको करती हैं, कैसे मिट्टी तैयार करती हैं, तो पूरी जानकारी आज हम उनसे लेंगे। तो चलिए आगे का जो वीडियो है वो देखते हैं नमिता जी के साथ। मैम, फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपका Hamari Bagiya यूट्यूब चैनल में।
नमस्ते भैया, आपका भी स्वागत है मेरे टेरेस गार्डन पर। मैं नमिता रॉय दिनेशपुर से।
और बहुत ही अच्छा, इससे पहले जो है आपका हमने देखा था कि इधर जितने भी फ्रूट गार्डन है उसको देखते हुए गए, इसके बारे में पूरी जानकारी ली थी पिछले एपिसोड में। और आज जो है इधर जो आपका किचन गार्डन है उसको हम देखेंगे, लेकिन इससे पहले कि किचन गार्डन में हम आए, थोड़ा सा अंदर से ही मैं शुरुआत करना चाहूँगा। जो अंदर कुछ पौधे आपने इंडोर में लगाए हैं तो वहीं पहले चलते हैं। अच्छा, यहाँ पर मैं अगर दिखाऊं तो देखिए अंदर जो है जो सीढ़ियाँ गई है ऊपर की ओर, तो यहाँ बहुत सारे इंडोर प्लांट्स है और इधर भी जो है कुछ लगा हुआ है इंडोर, तो सब जगह से है। नीचे जो है ये डिफेन बेचिया है और भी कई सारे प्लांट है। मैम, इसको आपने यहाँ पर क्यों रखा?
एक्चुअली ये धूप में जो है खराब हो जाता है, तो इसलिए मैंने अंदर ही रख दिया।
इस समय तो काफी ज्यादा पाला भी पड़ रहा था, तो इसी वजह से। अब तो खैर धीरे धीरे अब धूप भी आने लगी है।
हाँ।
तो अच्छा, यहाँ से तो रोशनी पूरी मिल जाती है इनको,
हाँ हाँ बिल्कुल, धूप भी धूप भी आ जाती है कमरे के अंदर।
धूप भी आ जाती है।
हाँ।
तो ये सब आपके नर्सरी से ही लिए हुए हैं मोस्टली।
हाँ हाँ।
एक मनी प्लांट भी मैं देख रहा हूँ कि ये जो है वेस्ट मटेरियल में ही एक बॉटल है ना पानी का,
हाँ, पानी का बोतल है। <laughs>
तो उसी में मनी प्लांट ग्रो कर रहे हैं।
काट के, आधा काट के लगा दिया।
और ये क्या नारियल की रस्सी जो है, तो उसी को आपने यूज किया।
हाँ, पाइप में लटका दिया।
अच्छा अच्छा, पूरा ऊपर की ओर ये जा रहा है और बिल्कुल अंधेरा भी इस समय हो रहा है।
हाँ हाँ।
तो अब जो है बाहर की ओर हम चलेंगे और बाहर देखेंगे कि इनके यहाँ जो है खास तौर से क्या-क्या ग्रो हो रहा है। तो सबसे पहले जो है हम इधर से शुरुआत करते हैं। इस जगह पर जो इस समय काफी ज्यादा टमाटर लगे हुए हैं, कब से लग रहे हैं ये टमाटर?
ये दो महीने से लग रहे हैं, लेकिन इस महीने कुछ ज्यादा ही है।
दो महीने से हो रहे हैं, तो लगातार यूज कर पा रहे हैं इसका।
हाँ, इसमें से हर हाँ हाँ बिल्कुल।
ठीक। और
अभी कच्चा वाला ज्यादा यूज करते हैं ना इसमें से।
तो ये ये जो पौधा है ये आपने कब लगाया था इसमें?
एक्चुअली मैंने लगाया ही नहीं है, तो ऐसे उग जाता है। जब बाजार से लाया हुआ यूज करके वेस्ट फेंकते हैं तो उसी से उग जाता है।
अच्छा अच्छा, ये जो है मार्केट बेस्ट है, अपने आप जो है इसी के अंदर से होगा।
मैं लगाती ही नहीं टमाटर। हाँ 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 हाँ।
तो यही उगाया था या कहीं और था ये पौधा?
एक्चुअली ये छोटे से एक पॉट में है, तो ये बाहर था, इसमें फल लग रहा था तो मैं सूख जा रहा था ना, अभी गर्मी हो रहा है तो मैंने इसके अंदर डाल दिया।
अच्छा अच्छा अच्छा। देखिए यहाँ जो है इस ड्रम में ये क्या बेर का है ना?
हाँ, इसमें बेर भी लगा था।
अच्छा बेर का पौधा, अच्छा बेर भी लगे थे। और इसी में एक अलग सा जो पॉट है छोटा सा, तो उसमें ये टमाटर लगा हुआ है, उसको मिट्टी के अंदर दबा दिया यहाँ पर ताकि इसकी नमी जो है वो बरकरार रहे।
हाँ।
तो बहुत अच्छा आइडिया है। और देखिए टमाटर किस तरह से इनके ग्रो हो रहे हैं। तो इसके अलावा भी तो और भी टमाटर के आपने लगाए हैं,
हाँ, ये भी नहीं लगाया, ये भी ऐसे उग गया।
सब के सब आपके वही किचन वेस्ट से अपने आप हो रहे हैं।
हाँ, एक्चुअली बहुत सारा उगता है तो मैं एक ही छोड़ के सारा निकाल देती हूँ।
ठीक ठीक ठीक, मतलब एकदम फ्री का हम कह सकते हैं, ना पौधे लगाए ना कुछ भी, बस वही जो किचन वेस्ट था उसी को डाल दिया तो उसी से अपने आप निकल आए।
हाँ, फ्री का ही है। हाँ।
तो और, और भी हो रहे हैं ये, लगभग कितने होंगे टमाटर के पौधे इस तरह के?
हाँ। भरमार है पूरे सद में है।
पूरे छत में मैं टमाटर ही टमाटर देख रहा हूँ इस समय।
हाँ, ये ये प्याज का भी ऐसे ही ये सड़ा हुआ था तो मैंने फेंक दिया, तो ये उग गया, तो ये इस्तेमाल में आ जाता है पत्ते वगैरह।
आप तो देखिए इस्तेमाल में आ जाता है इस तरह के पत्ते जो है, और फिर प्याज भी नीचे से निकलेगा निश्चित तौर से।
<laughs> हाँ, एक्चुअली प्याज की तो जरूरत नहीं है, ऊपर के मैंने कहा अब उग गया तो रहने देते, ऊपर का चाहिए होता है।
तो देखिए बिल्कुल इसकी कलियां तो ऐसे ही मार्केट में बिकते भी है और काफी महंगा भी होता है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल सस्ती सी चीज है और बिल्कुल अपने गार्डन का तरोताजा।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, ये भी एक टमाटर का पौधा है, इसमें भी भरा हुआ है, छोटा-छोटा बच्चे खेलते भी है ना निकाल के।
ठीक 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 ठीक। और देखिए इसमें यूज क्या किया है, ये जो आलू की कट्टे जो होते हैं मार्केट में, तो ये डबल यूज किया है क्या, दो दो एक साथ, दो तीन एक साथ, ताकि इसकी मजबूती बनी रहे।
आलू का गट्टा। हाँ, 2-3 एक साथ। हाँ, एक्चुअली इसमें मिट्टी भी नहीं है, ये तो पत्ते हैं, सारे नीचे पत्ते थे, मैंने सारा पत्ता इसमें डाल के मैंने कहा सड़ जाएगा तो यूज कर लूंगी, तो इसी में उग आया तो मैंने कहा उग जाए।
अच्छा अच्छा, मतलब गार्डन के जो भी सड़े गले पत्ते और किचन वेस्ट उसी से ये पूरा भरा हुआ है।
हाँ।
या यहाँ भी जो है ये चावल का कट्टा मुझे लग रहा है, तो इसी में ये कर दिया, इसमें ये नींबू और टमाटर एक साथ जो है इसी में हो रहे हैं।
हाँ, उसे हाँ। हाँ।
ठीक, यहाँ भी जो है और भी मुझे पौधे दिखाई दे रहे हैं। इस साइड को मैं अगर दिखाऊं तो यहाँ भी टमाटर ही टमाटर है। तो ये सारा का सारा आपका किचन वेस्ट का ही है।
हाँ।
देखिए यहाँ जो है थर्माकोल के जो बॉक्स है तो उसी में लगा हुआ है ये सारे। इसमें से भी आए थे क्या टमाटर या अभी फूल आने की शुरुआत है?
इसमें एक्चुअली टमाटर बहुत लगे थे, पुराने पौधे थे जो मैंने निकाल दिया, अभी ये नया वाला आया है। और चेरी टमाटर मैं बहुत ढूंढ रही थी, देखा चेरी टमाटर निकल आया उधर, बहुत सारा चेरी टमाटर हुआ था।
अच्छा अच्छा, ये ये अच्छा ये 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 वाला जो पौधा है, ठीक ठीक, छोटे वाले जो टमाटर है,
हाँ। हाँ, ये चेरी टमाटर ये गुच्छे में लगता है।
ठीक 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 ठीक, ये भी निकल आया है। ये तो पालक आप खा चुके हैं यहाँ से।
हाँ। हाँ, पालक बहुत भरा हुआ था सारे पॉट में, तो वो मैंने अभी निकाला ना, अभी गर्मी आ रहा, मैंने कहा थोड़ा दवाई ववाई डालूं तो निकाल दिया।
हम्म हम्म। ये देखिए जो पुराना सूटकेस है, वेस्ट है, तो उसी का यूज कर दिया।
यहाँ पर ये कैरेट का यूज़ किया है और इसमें इलायची है ना, तो इलायची को यहाँ लगा दिया।
हाँ, इलायची।
और इसमें जो है पुदीना वगैरह भी हो रहा है आपके काफ़ी अच्छे,
हाँ हाँ, पुदीना तो ये किसी और कंटेनर में था तो मिट्टी डाल दिया तो इसमें भी उग आया।
इसमें अपने आप उगाया पुदीना, कोई धनिया, ये सब हो रहे हैं। और ये क्या है, ये भी अपने आप निकला है क्या?
हाँ, नहीं ये एक्चुअली कद्दू का बीज है, मैंने लगा दिया।
अच्छा, कद्दू का बीज है, वही जो आपने पंपकिन खाया हो तो उसी को ही लगा दिया, या मार्केट का खरीदा हुआ है?
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, उसी को। नहीं, नहीं खरीदा हुआ नहीं है।
कोई भी बीज भी नहीं खरीदा।
ना।
ये ये जो छोटे छोटे पौधे दिख रहे हैं,
इसमें एक्चुअली इसमें भी कुछ जो है पम्पकिन का है, कुछ जो है आपका तरबूज का है। यहाँ तरबूज और खरबूज डाला गया बीज।
अच्छा तरबूज और खरबूज इसमें भी है, इसमें भी है, यहाँ भी है।
हाँ।
तो ये ये क्या मार्केट के खरीदे हुए या जो तरबूज खाया था उसी के बीज है?
हाँ। एक्चुअली एक्चुअली पिछले साल जो है तरबूज खाए थे तो उसी का बीज जो है छिड़का दिया। ऐसे उगाया था पिछले बार तो तरबूज लगा था, तो मैंने देखा कि ऐसे उगाया तो फिर लगा ही देती हूँ, तो बीज रख दिया था मैंने, तो बीज लगा दिया।
हम्म, मतलब वही जो तरबूज खाया उसी के बीज लगा दिए, उससे पौधे भी तैयार हुए और पिछले साल आपने उससे तरबूज खाए भी हैं और वही बीज जो है फिर से आपने लगा दिए।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
बहुत ही बढ़िया। देखिए टम ये जितने भी हैं सब देख रहा हूँ कट्टों में, बैग में, कोई आटे का बैग है तो कोई कुछ कट्टा है, चावल के कट्टे तो बहुत ज्यादा है।
<laughs>
और ये क्या स्ट्रॉबेरी भी आपने लगा दिया?
हाँ, स्ट्रॉबेरी बहुत लगा था, अभी तो खत्म हो रहा सीजन।
और स्ट्रॉबेरी में आपने ये धान का जो छिलका होता है उसका यूज यहाँ पर किया है, तो ये कब डाला आपने छिलके और क्यों डाला?
हाँ। हाँ, हाँ। ये जनवरी में डाला था एक्चुअली, जब फ्रूट मिट्टी में लगता है सड़ जाता है ना, तभी जो है इसको डाला।
ठीक ठीक ठीक। तो ये जो है आपने उसको कवर करने के लिए मिट्टी को ये किया कि फ्रूट जिससे ना सड़े, तो बहुत अच्छा आइडिया है।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ।
ये तो कॉर्नर में भी मैं कि यहाँ पर देख रहा हूँ कि ये कोई फूल है क्या या गुआवा है?
हाँ, ये भी फूल है। <chuckles>
अच्छा अच्छा, ये जो सफेद वाले फूल होते हैं बड़े बड़े, गंधराज तो नहीं है?
हाँ, बड़े-बड़े होते हैं। हाँ, गंधराज है।
ठीक ठीक, गंधराज का है।
<chuckles>
तो ये भी कट्टे में ही आपका लगा हुआ है।
हाँ, एक्चुअली ये कट्टे में ही पहले पन्नी में था, अभी कट्टे में डाल दिया।
देखिए ये भी कट्टे में, ये गुलाब को अगर दिखाऊं तो पुराना जो प्लास्टिक का बैग है तो उसमें कोई बॉटल में ये धनिया भी जो है इसमें लग रहे हैं।
हाँ, फूल बहुत लगता है इसमें। <chuckles>
तो ये ये भी ऐसे ही वेस्ट में सब तसले वगैरह में लगे हुए हैं ना यहाँ, तो दिखाई भी नहीं दे रहा है पॉट।
हाँ। हाँ, हाँ। हुँ, हुँ।
और यहाँ भी ऐसे देखिए ये लकड़ी का जो है फलों फल वालों के पास होता है इस तरह के पेटी, तो इसमें भी टमाटर इनके हो रहे हैं। तो कुछ भी नहीं छोड़ा आपने तो। ये तो ये देखिए पूरा एक तसला है यहाँ पर, ये पुरानी जो बाल्टी है एक लोहे की, तो इसमें भी ये फूल का हो रहा है।
<chuckles> हाँ।
ठीक, ये तो लेमन ग्रास है आपके।
हाँ, लेमन ग्रास।
यहाँ भी ये गुलाब तो खिलते भी होंगे, कली तो भरी हुई है।
हाँ, बहुत ज़्यादा लगता है इसमें। <chuckles>
ठीक ठीक ठीक, ये देखिए ये भी तसले में है।
टब में।
यहाँ पालक है तो ये भी जो है ऐसे ही मुझे कट्टा, ये तो पॉलीथीन लग रहा है ब्लैक सा।
तसले में अ, कट हाँ, ये मैंने खुद से घर पे ही बनाया हुआ है, ग्रो बैग देख के मैंने बनाया था बहुत सारा।
ठीक ठीक, ये कोई पॉलीथीन है, कोई फटा हुआ कट्टा है।
<chuckles>
यहाँ देखिए इतना सारा जो है प्याज ये उग आया है और इसमें क्या है, ये इतना सा कट्टा
हाँ, छोटे से कट्टे में प्याज वही सड़ा हुआ जो प्याज था मैंने डाल दिया इधर।
वही डाल दिया, उसी में ही हो रहे हैं ये।
हाँ हाँ।
हल्का फुल्का मिट्टी है, मतलब नाम मात्र का।
हाँ।
देखिए यहाँ गुलाब जो है होना शुरू हो गए हैं, इतने अच्छे फूल खिल रहे हैं यहाँ पर।
कट्टों में। इसमें भी बहुत लगते हैं।
ठीक ठीक, देखिए हर जगह मैं अगर दिखाऊं तो यहाँ भी ये जो है हो रहे हैं। ये तो मेडिसिनल प्लांट है,
हाँ हाँ, इसको एक्चुअली मैं पकोड़ा बनाती हूँ।
ब्राह्मी।
<laughs>
ये ब्राह्मी से भी पकौड़ा बना देते हैं।
हाँ, इससे बहुत कड़वा है तो पकोड़ा बनाती हूँ तो अच्छा लगता है।
नहीं, ये वाले तो कड़वे भी नहीं होते हैं इतने। ये तो हम सुबह जो उठ के खाली पेट इसको खाते हैं तो पेट के लिए बड़ा अच्छा रहता है।
खाली पेट खाते हैं। <laughs> खाते हैं।
तो बहुत अच्छा किचन गार्डन है। और इसके अलावा इधर भी मैं अगर दिखाऊं आपको, थोड़ा सा इस समय अंधेरा भी होने वाला है, तो यहाँ मैं अगर आपको दिखाऊं तो इस जगह पर बहुत सारे जो गुलाब है, बस यही कुछ कुछ जो है गमले में है, बाकी हर जगह में जो है वेस्ट में ही नजर आता है। ये केले का जो है केवल बाल्टी में क्या केले लाने के लिए तो नहीं लगा होगा?
हमने एक्चुअली पूजा के पर्पज से लिया, लेकिन सुना है कि इसमें केले लगने वाले हैं। <laughs>
अच्छा अच्छा, लेकिन इतने छोटे से बाल्टी में केले नहीं लगेंगे, तो पूजा के पर्पज से ही हो जाएगा।
कोई बात नहीं, पूजा के पर्पज से। हाँ।
ये क्या तेज पत्ता है?
हाँ, तेज पत्ता है।
अच्छा अच्छा, और ये किनारे इसके ये अलग है कुछ?
आओ, ओके। हाँ, ये भी पूजा के पर्पज से ही है।
अच्छा, ये जो पीपल मुझे लग रहा है, ये पत्ता जो है एक नजर आ रहा है, बाकी
पीपल का पौधा। ये दस साल पंद्रह साल पंद्रह साल होने को है पीपल का, बड़ा नहीं होता, इतना ही रहता है, अभी पत्ते आने वाला है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक, छोटी जगह पर है तो बड़ा नहीं हो रहा है इस वजह से।
हाँ।
तो सब मैं देख पा रहा हूँ कि कट्टों में, तो इसमें क्या सारा का सारा आपका किचन वेस्ट ही यूज होता है?
हाँ, सारा किचन वेस्ट ही है। वही किचन वेस्ट इतना भर जाता है कि मैं सोचती हूँ कहाँ फेंकूँ, तो फेंकने से अच्छा कट्टों में भर देती हूँ।
जैसा मुझे यहाँ पर दिख भी रहा है कि कई कट्टे मुझे दिखाई दे रहे हैं, मैं अगर यहाँ दिखाऊं तो ये भी जो है आपने शायद ये कट्टों में भर रखा है ना।
हाँ, एक्चुअली इतना भर जाता है, फेंकने का जगह नहीं होता, मैं कट्टों में भर देती हूँ, मिट्टी बन जाता है आखिरी तक।
ये किचन वेस्ट भी है, कुछ गत्ते वगैरह जो भी चीजें सड़ सकती है, मतलब सब चीजें आप इसके अंदर डाल देती हैं।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
तो इसके अंदर मिट्टी भी डाला है क्या आपने? थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत,
थोड़ा बहुत मिट्टी है, एक एक लहर मैंने जो है किचन में डाला, फिर जो मिट्टी डाला।
मतलब हल्का फुल्का मिट्टी और किचन वेस्ट।
हाँ। हाँ।
और ये सब आपके पुराने हैं ना?
हाँ, इसमें मैंने बीज लगाया ना, तरबूज का, तरबूज लगाया है।
इसमें लगाया भी है, तरबूज लगाया, ऊपर से थोड़ा सा ये घास फूस से आपने ढक दिया, मैं देख रहा हूँ।
हाँ।
और ये भी सारा का सारा फिर पहले आपने जैसे इसमें तैयार किया तो यही फिर कट्टों में भर देती है, ये इसी कट्टे में आप कुछ ना कुछ लगा देंगे?
इसी कट्टों में मैं अभी तो फिलहाल इसी कट्टों में लगा रही हूँ, अभी रखने का और लगाने का जगह है नहीं मेरे पास, मतलब कंटेनर नहीं है, तो मैं इसी में ही लगा देती हूँ।
अच्छा, फिलहाल पहले जो है इसी में करके जो है फिलहाल गार्डनिंग को बचा करके रख रहे हैं और धीरे धीरे अब तो मैं देख रहा हूँ कि इतनी ज़्यादा गार्डनिंग हो गई है आपके पास कि अब इसको मैनेज करना पड़ेगा धीरे धीरे।
हम्म हम्म।
तो आगे का क्या विचार है कि इन्हीं कट्टों में करते रहेंगे या थोड़ा सा और इससे ऊपर लेवल पे जाएंगे?
नहीं, इससे थोड़ा ऊपर लेवल पे जाएंगे, क्योंकि एक्चुअली मुझे फ्रूट प्लांट में इतना अच्छा लग रहा है कि मतलब माइंड हमेशा पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी आने नहीं देते हैं, पॉजिटिविटी रहता है।
बिल्कुल, कि एक तो फ्रूट प्लांट और सब्जियां बहुत जल्दी जो है तैयार हो जाते हैं। सब्जियों की बात करूँ तो बहुत जल्दी ग्रो हो जाते हैं और जो है दो तीन महीने में ही हमें इसके फ्रूट नज़र आते हैं।
बिल्कुल, तभी तो ज़्यादा।
और बाकी फ्रूट प्लांट में भी जो है जब फल हम देखते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है और हमेशा के लिए हो जाता है। फूल जो है थोड़े से जो है कम टाइम के लिए होते हैं, तो इस वजह से जो फूल के हैं ऐसे, ऐसा नहीं है कि नहीं है, बहुत सारे फूल आपने लगा रखे हैं, लेकिन खास इंटरेस्ट आप फ्रूट में है।
बिल्कुल। फ्रूट में है।
ठीक, तो मैम आप Hamari Bagiya यूट्यूब चैनल में आई फिर से दोबारा और अपने गार्डन को दिखाया, खासतौर से ये जो किचन बेस्ड गार्डन है तो इससे बहुत सारे लोगों को प्रेरणा मिलेगी। तो इन सबको दिखाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद भैया मेरा <laughs> गार्डन देखने के लिए, और इससे लोगों को थोड़ा पॉजिटिविटी मिले। आ, खाली फालतू टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, टाइम को यूज करें गार्डनिंग करके।